हाँ नमस्कार, स्वागत है आपका अपने online institute TargetWithAlok में। मैं अनिल मिश्रा। तो सबसे पहले आप लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएँ, बहुत बहुत साधुवाद। तो मित्रों, आज हम लोग जो है, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे संस्थान TargetWithAlok के द्वारा एक नए बैच का आगाज किया गया है और उसमें टीटी 2023 है उच्च प्राथमिक और प्राथमिक के लिए संस्कृत भाषा के लिए मैं अनिल मिश्रा आपको अध्ययन कराऊंगा। और इसी परिप्रेक्ष्य में आज हम लोग जो है एक बड़ी महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करने चल रहे हैं जो वर्ण विचार से संबंधित है। और इस टॉपिक पर अध्ययन करने से पूर्व थोड़ी सी चर्चा पर चर्चा वैकल्पिक विषय के रूप में संस्कृत भाषा और हमारी रणनीति क्या होगी, कैसे हम इस विषय में अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं, थोड़ी सी चर्चा करने के बाद हम लोग विषय वस्तु पर चर्चा पर चर्चा करेंगे मित्रों। तो सबसे बड़ी चीज़, एक चीज़ आपको यह जानने की ज़रूरत, एक उत्सुकता है कि संस्कृत भाषा एक वैकल्पिक भाषा के रूप में है। आपने देखा कि जब इस टेट की परीक्षा का आयोजन प्रारंभ हुआ था, उस समय आपके लिए यह भाषा वैकल्पिक भाषा के रूप में नहीं थी और उस समय यह परीक्षा कितनी क्लिष्ट थी कि टेट जैसी परीक्षा को पास करना बड़ा कठिन काम था। 10% 12% रिजल्ट आता था। लेकिन जैसे ही संस्कृत भाषा को वैकल्पिक भाषा के रूप में आपके सामने एक विकल्प की व्यवस्था बनाई गई कि आप भाई इंग्लिश भाषा, हिंदी भाषा के साथ साथ आप वैकल्पिक भाषा में से इंग्लिश भाषा और संस्कृत भाषा में से किसी एक का चयन कर सकते हैं। और ऐसी स्थिति में आपने दो बातें देखी, एक तो परीक्षा पास करना आसान हो गया, दूसरी चीज, एक चीज जो है आप अधिक अंक अर्जित कर लेते हैं। इसी भाषा की उपयोगिता है कि अब आप 115, 120, 125 अंक बड़े आसानी से पा जाते हैं, 30 में 30 अंक तक ला देते हैं। तो इस भाषा की अपनी एक विविधता है कि इसको हम बहुत आसानी से, बहुत सरल ढंग से प्राप्त कर सकते हैं। थोड़ी सी बात और है कि इसका पाठ्यक्रम बड़ा सरल है। और एक चीज़ और है कि जैसे वर्तमान समय में बदलाव के बारे में भी सोचा जा रहा है कि हो सकता है कुछ बदलाव की भी बातें हों, तो आप चाहे सीटेट का सिलेबस देख लीजिए, चाहे आप स्टेट सुपर टेट का जो सिलेबस बना है उस पर थोड़ा सा यदि आप विचार करें तो संस्कृत जैसे विषय में बहुत ज़्यादा परिवर्तन की संभावना नहीं हो सकती है। यदि संभावना हो सकती है तो केवल प्रश्नों की प्रकृति पर हो सकती है। भाई भाषा का सामान्य परिचय आपको कराना है, भाषा में और कौन सा भाषा बनाया जा सकता भाई। तो इस तरह से आप देखें, इसको आप तैयार करें। और सबसे पहले थोड़ी सी चर्चा हम पाठ्यक्रम पर करेंगे, क्योंकि ये हमारा जो पाठ्यक्रम है आप देखिए बड़ा महत्वपूर्ण है इसका पाठ्यक्रम। इसके पाठ्यक्रम में जो भी चीज़ें रखी गई हैं बहुत सुव्यवस्थित रखी गई हैं। जैसे आपने देखा कि आपका पहला प्रश्न जो आपसे आता है आपके पद्यांश या गद्यांश से, आप देखते हैं यहाँ से दो प्रश्न पूछ लिए जाते हैं और बड़ा सरल प्रश्न पूछा जाता है, बहुत सामान्य। आप देखिए कोई श्लोक कोई छंद पूछ लिया जाता है और उसमें पूछ लिया जाता है, कोई पद पूछ लिया जाता है। जैसे मान लीजिए कि विद्या ददाति विनयम, आपसे पूछ लिया गया कि इस श्लोक में किसकी महत्ता बताई गई है, बहुत सामान्य ढंग से आप बता सकते हैं। तो ऐसे दो प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं। इसके बाद आपने देखा कि जैसे वर्ण विचार आपके टॉपिक में रख दिया गया है। और देखिए वर्ण विचार का अध्ययन हम कैसे करते हैं, बड़े आसानी से करते हैं। यहां से कम से कम दो से तीन प्रश्न बना दिया जाता है आपके सिलेबस में। माहेश्वर सूत्र से संबंधित प्रश्न पूछ लिया जाता है, स्वर और व्यंजन से संबंधित प्रश्न पूछ लिया जाता है। आपसे यहीं पर जो है आपसे पूछा जाता है कि मतलब जो है कितनी महत्वपूर्ण बातें हैं कि जो है आपसे पूछा जाता है कि प्रत्याहार कैसे बनता है, उच्चारण स्थान पूछ लिया जाता है, प्रयत्न पूछ लिया जाता है। तो यहां से कम से कम आप देखते हैं कि तीन प्रश्न बन जाते हैं और बहुत आसानी से हम कर लेते हैं। और सबसे बड़ी बात तो एक चीज और है मित्रों की मतलब इस भाषा में यह टॉपिक आपको इतना योगदान देती है कि हिंदी भाषा के क्लिष्ट प्रश्नों को भी आपको सही करा देती है। हाँ, एक हमारे दिमाग में केवल एक ऐसी भावना है या हम एक इसके बारे में इस तरह से मतलब केवल सोचते हैं कि बड़ी कठिन भाषा, भाषा व्यवस्थित है। भाषा को सीखने के लिए यदि आप व्यवस्था के तहत जो है इसको सरल ढंग से सीख लें, एक बार जान लें, तो आपके प्रश्न गलत नहीं हो सकते हैं। आप देखिए वर्ण विचार के बाद जो है आप देखते हैं कि आपके सिलेबस में संधि से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, आपसे कारक से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, सामान्य परिचय है, आपसे समाज से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। ये सारी टॉपिकें हैं, हर जगह से एक एक प्रश्न बनता है और आप पूछ लिए जाते हैं प्रश्न बहुत आसानी से। आपके सिलेबस में शब्द रूप धातु रूप है, शब्द रूप धातु रूप है आपके सिलेबस में। इसी तरह से उपसर्ग और प्रत्ययों की बात की गई है। उपसर्ग और प्रत्यय हैं, यहाँ से प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। उपसर्गों की संख्या 22 है, पहचानने के लिए आपसे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। आपसे अव्यय से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। लिंग विधान आपके सिलेबस में रखा गया है, लिंग से संबंधित कुछ पद दे दिया जाता है, आपसे पूछा जाता है कि भाई आप इसमें बताएँ कि कौन सा यह पद है। जैसे मान लीजिए कभी द्यो पद आपसे पूछ लिया जाए कि यह द्यो पद है, किस लिंग में हो सकता है, पुल्लिंग में हो सकता है, कि स्त्रीलिंग में हो सकता है, कि नपुंसक लिंग में हो सकता है, तो यह स्त्रीलिंग का पद है और आपसे पूछ लिया जाता है कि यह किस लिंग में है, स्त्रीलिंग में है। इसी तरह के प्रश्न आप देखिए, फलों के नाम, खाद्यान्नों के नाम, संबंधियों के नाम, यहाँ से एक दो प्रश्न पूछे जाते हैं। वाच्य परिवर्तन आपके सिलेबस में रखा गया है। तो ये एक बड़ा व्यवस्थित आपका ये सिलेबस है। इस सिलेबस को हम बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं। अब एक बड़ी महत्वपूर्ण बात आप देखें कि अब इसको हमें पढ़ना कैसे है, तो कह रहे हैं कि सबसे पहले एक बात आपको हम बताते हैं कंपटीशन, क्योंकि हमें कंपटीशन देना है और एक कंपटीशन में एक सबसे महत्वपूर्ण बात ये आती है कि इस टॉपिक पर हम आपसे बात करेंगे। एक प्रतियोगी जब प्रतियोगिता देने के लिए जो है कंपटीशन की शुरुआत करता है, और आज वर्तमान समय में सबसे ज्यादा समस्या प्रतियोगी के सामने आती क्या है, सबसे बड़ी समस्या यहीं पर आती है कि आखिर हम प्रतियोगिता में जो हमारा विषय वस्तु निर्धारित किया गया है, जैसे मान लीजिए संस्कृत भाषा का अध्ययन वैकल्पिक भाषा के रूप में आता है, जब पढ़ना शुरू करता है तो यहीं पर सबसे ज्यादा समस्या आ जाती है कि आखिर हम क्या पढ़ें। यह हमारा सिलेबस है, इसमें हम पढ़ें क्या है। भाई आप देख लीजिए आपका सिलेबस क्या है, इस सिलेबस में हमें क्या-क्या पढ़ना है। आप किताब खोले, टॉपिक कहाँ गया, क्या पूछा जाएगा, आपसे कोई मतलब नहीं, आप केवल पढ़ना शुरू कर देते हैं और क्वेश्चन, जो भी क्वेश्चन आता है उसी क्वेश्चन को करना शुरू। अरे भाई आपका सिलेबस है, जिस विषय की आप तैयारी करने जा रहे हैं उसका एक सिलेबस निर्धारित किया गया है। दूसरी चीज, उस सिलेबस का एक स्तर बनाया गया है कि आपको प्राथमिक स्तर की परीक्षा देना है, आपको वहां से भाषा का सामान्य स्तर का प्रश्न पूछा जाएगा। आपको यह जानना चाहिए, क्योंकि किसी भी परीक्षा के लिए सबसे महत्वपूर्ण बात होती है कि हमारा ज्ञान कैसा होना चाहिए, प्रतियोगिता के स्तर के अनुसार होना चाहिए। अब आप देखें, कह रहे हैं कि कह रहे हैं कि क्या पढ़ें, भाई ठीक है सिलेबस है, उसमें यह भी आपको जानना जरूरी है कि आखिर यहां से हमारे प्रश्न कैसे बनते हैं, इसमें कौन सा प्रश्न पूछो। भाई स्वर है तो स्वर से क्या पूछा जाएगा प्रश्न, स्वर है क्या चीज। माहेश्वर सूत्र में स्वर का विधान किया गया है, किन सूत्रों में किया गया, उसके लिए कितने सूत्रों में बात की गई है, स्वर के प्रकार बताए गए हैं, स्वर के प्रकार से आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो इस टाइप से आपको पढ़ना चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण, रटिए मत, उसको समझिए, जो जानने लायक बातें हैं उसको जानने का आप प्रयास करें। सबसे बड़ी चीज ये होती है कि कहते हैं कि कोई भी टॉपिक पढ़ें तो कितना पढ़ें, रट तो सब डाले हम, क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ये तरह तरह की समस्याएं हमारे सामने आता है। तो जब भी हम किसी टॉपिक को पढ़ें, चाहे वह क्लिष्ट हो चाहे वह सरल हो, तो उसका हमें दायरा मालूम होना चाहिए कि इसका ये दायरा है, हमें इस आधार पर इतना पढ़ना चाहिए। तो ये आप अपनी किसी भी टॉपिक की शुरुआत करते समय इतना ध्यान दें। आज इसी आधार पर देखिए कितने सरल ढंग से जो है हम आपको इसको समझाने का प्रयास करते हैं। बहुत सारे प्रतियोगी ऐसे हो सकते हैं जो संस्कृत भाषा पहली बार पढ़ने का प्रयास कर रहे हों। तो आइए आज हम लोग विषय वस्तु की शुरुआत करते हैं और एक महत्वपूर्ण ढंग से जो है इसको पढ़ेंगे। तो ये हमारी टॉपिक है और इस वर्ण विचार में अब ये हमारी टॉपिक आपके सामने आती है, क्योंकि संस्कृत वर्णमाला है। संस्कृत वर्णमाला के लिए हमारे दिमाग में कई तरह की बातें आती हैं। एक भ्रांतियां इसके अंदर जो है आपके दिमाग में बैठ गई है कि संस्कृत भाषा इतनी क्लिष्ट है कि इसको हम पढ़ नहीं सकते हैं। तो पढ़ नहीं सकते हैं तो कैसे इसको हम समझ सकते हैं? आप देखिए, आज इस वर्णमाला के बारे में सबसे पहले एक दिमाग में आपके बात आनी चाहिए कि आखिर जो संस्कृत की वर्णमाला है, पहले तो आप देखिए इस संस्कृत पद की कितनी विशिष्टता है।
यहीं से जो है आपके मन मस्तिष्क में एक भाव उत्पन्न होना शुरू हो जाता है। इसकी व्युत्पत्ति देखेंगे तो इसमें बड़ी महत्वपूर्ण है, सम उपसर्ग है, क्रिधातु है, प्लस अक्त प्रत्यय है। ये संस्कृत पद बना हुआ है। आपके दिमाग में यहीं से भाव उत्पन्न होना चाहिए कि संस्कृत इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है। शुद्ध है, परिष्कृत है, परिमार्जित है। एक बड़ी महत्वपूर्ण बात हो गई, शुद्ध, परिष्कृत और परिमार्जित भाषा है तो इसकी वर्ण व्यवस्था कैसी हो सकती है। तो देखिए, एक किंवदंती है, थोड़ा सा किंवदंती क्या है, आप इस बात को बहुत सामान्य ढंग से आप जानने का प्रयास करते हैं कि भाई जो संस्कृत का माहेश्वर सूत्र है, उसी माहेश्वर सूत्र में संपूर्ण संस्कृत की वर्ण व्यवस्था बताई गई है। और सामान्य रूप से आप जानते हैं कि भाई संस्कृत का जो वर्ण व्यवस्था है माहेश्वर सूत्र में है, और कहते हैं कि भगवान शिव तांडव नृत्य कर रहे थे और उसी तांडव नृत्य में के समय जो है अपने डमरू को बजा रहे थे और उसी से ध्वनियां निकली और महर्षि पाणिनि ने उसको संकलित कर लिया। बहुत सामान्य ढंग से इस कथानक के बारे में जो संस्कृत भाषा पढ़ा है, जो संस्कृत भाषा नहीं भी पढ़ा है, वो इतना जानता है। अब करें इसी बात को जो है आप जो आपने पढ़ा है, जो आपने सुना है, उसी को एक बड़े संस्कृत साहित्य के विद्वान आचार्य आचार्य नंदिकेश्वर जी हैं, उसको इन्होंने इतने मार्मिक ढंग से छंदबद्ध कर दिया है और इसमें पूरा संस्कृत वर्णमाला का कैसे उद्भव हुआ, कैसे विकास हुआ, इसको इन्होंने बताने का प्रयास किया है। तो देखिए, पहले इस छंद को कितने मार्मिक ढंग से इन्होंने यहाँ पर व्यवस्थित किया है, थोड़ा सा इसका वाचन हम लोग कर लेते हैं, इसके बाद इसको हम लोग समझने का प्रयास करते हैं कि आखिर इसमें है क्या। तो देखिए, कह रहे हैं कि नृत्तावसाने नटराज राजो ननाद ढकाम नो पंचवारम उद्धर्तु कामाः सनकादि सिद्धान् एतद्विमर्शे शिवसूत्रजालम। तो देखिए, बहुत महत्वपूर्ण है। कह रहे हैं कि एतद्विमर्शे शिवसूत्रजालम क्या है? कह रहे हैं कि एतद्विमर्शे शिवसूत्रजालम।
वही बात जो आपने जो है एक कहानी के रूप में आपने सुना है, एतद्विमर्शे शिव सूत्र जालम। क्या है भाई? कह रहे कि सनकादि, सनक मीन्स क्या होता? ध्वनिया। ये ध्वनियों का संकलन है। इसको अभी हमने आपको बताया भी कि भाई हम लोग कैसे इसके बारे में सुने हैं। कह रहे हैं कि एतद्विमर्शे शिव सूत्र जालम, ये ध्वनियों का संकलन है, इस ध्वनियों को संकलित किसने किया है? तो कह रहे हैं कि संकलन किसने किया है, तो आपने बहुत आसानी से बता दिया कि इसका संकलन महर्षि पाणिनि ने किया है, महर्षि पाणिनि ने किया है। और जो ध्वनियां संकलित की गई हैं, इस ध्वनियों को हम किस नाम से जानते हैं? कह रहे हैं कि शिव सूत्र जालम, इसी को हम शिव सूत्र कहते हैं, इसी को हम माहेश्वर सूत्र कहते हैं, इसी को हम पाणिनि सूत्र कहते हैं। आप इसके लिए बहुत सारे नाम अंकित हैं। अब रही बात एक चीज ये है कि देखिए ऊपर से यदि आप इस पर विचार करते हैं कि ऊपर की इस छंद की पहली पंक्ति में कौन सी बातें बताई जा रही हैं, पूरा एकदम आसानी से स्पष्ट करने का प्रयास किया गया है। पहले पद पर आप चर्चा करें तो कहते हैं कि नृत्यावसाने, भगवान शिव तांडव नृत्य कर रहे थे। उस नृत्यावसाने तांडव नृत्य के समापन के अवसर पर भगवान शिव नटराज पद आया हुआ है। नटराज किसके लिए प्रयुक्त होता है, इसको आप सामान्य रूप से जानते हैं कि नटराज किसको कहा जाता है। गांव में मदारी आता है, डमरू बजाता है, सारे गांव के लड़के एकत्रित हो जाते हैं। तो ठीक उसी प्रकार से आप देखिए भगवान शिव तांडव नृत्य कर रहे हैं और उस तांडव नृत्य के समापन के अवसर पर कर क्या रहे हैं नटराज? ननाद ढक्काम। ननाद ढक्का मीन्स डमरू, अपने डमरू को बजा रहे हैं। डमरू कितनी बार बजा रहे हैं? यहां पर दे दिया गया है नौ पंचवारम। ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है, कितनी बार? करें कि नौ पंच वारम, वारम मीन्स बार, कितनी बार? नौ पंच वारम, चौदह बार अपनी डमरू को बजाते हैं। फिर कह रहे हैं कि चौदह बार डमरू को बजाते हैं, तो यहां पर देखिए इस लाइन में दिया गया उद्धर तु कामाह, उसमें से उद्भव होता है। क्या उद्भव होता भाई?
कह रहे हैं कि सनकादि सिद्धांत ध्वनियाँ उत्पन्न होती हैं। यह भी आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि माहेश्वर सूत्र में है क्या? ध्वनियाँ हैं। ध्वनियाँ कितने प्रकार की हैं इसकी आगे आप चर्चा करेंगे। जो संकलन है उसमें कौन स्वतंत्र ध्वनि है, कौन मिश्रित ध्वनि है, किसे स्वर कहा जाएगा, किसे व्यंजन कहा जाएगा, इसकी चर्चा आप आगे व्याख्या के रूप में आप पढ़ेंगे। तो कह रहे हैं कि सनकादि सिद्धांत, उन ध्वनियों को क्या किया गया है, जो उसमें से ध्वनियाँ उत्पन्न हुई हैं, सनकादि सिद्धांत एतद्विमर्शे, उनका संकलन किया गया है, एक स्थान पर संकलित कर लिया गया है। शिव सूत्र जालम, वही शिव सूत्र के रूप में परिणित है। तो आपने देखा कि शिव सूत्र का संकलन महर्षि पाणिनि ने किया है, भगवान शिव के डमरू से निकला हुआ है। कब उन्होंने बजाया था? तांडव नृत्य के अवसर पर जब उसका समापन हो रहा था। कितनी बार बजाया था? चौदह बार बजाया था। तो यही चीज है। अब आपको हमने इस टॉपिक को आपने कहा कि क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, कितना पढ़ें, आपने देखिए यह चीज इस पर लागू होनी चाहिए। इसमें से क्या-क्या प्रश्न बन सकता है ये आपको जानना चाहिए। आखिर नरसंहार के समय कब अब डमरू को बजाए? तांडव नृत्य के समापन के अवसर पर बजाए। कितनी बार बजाए? चौदह बार बजाए। कह रहे कि ध्वनियों का संकलन क्या कहलाता है? शिवसूत्र कहलाता है। तो ये हमें एक प्रतियोगिता के स्तर पर इसी तरह से अपने टॉपिक को पढ़ना चाहिए। कोई न कोई प्रश्न यहाँ से पूछा जाता है। अब आपके दिमाग में आता है आखिर जो ध्वनियाँ हैं, इन ध्वनियों का संकलन कैसे किया गया है। इन्होंने देखिए ये चौदह प्रकार की जो ध्वनियाँ निकली हैं, इन्हीं ध्वनियों को जो महर्षि पाणिनि ने संकलित किया है, यहाँ पर जानने लायक बातें कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं। इसका संकलन वैज्ञानिकता के आधार पर है। इसका ज्ञान हम वर्णमाला का अध्ययन करते समय आपको बताएँगे, क्योंकि देखिए यह संकलन एक व्यवस्था के तहत है, इसीलिए संस्कृत भाषा को एक वैज्ञानिक भाषा के रूप में परिणित किया जा रहा है कि संस्कृत भाषा एक वैज्ञानिक भाषा है। क्यों वैज्ञानिक भाषा है भाई? विज्ञान क्या चीज है? तो आप बहुत सामान्य ढंग से इस बात को बताते हैं कि भाई विज्ञान के अध्ययन की एक पद्धति होती है। आप उसमें निरीक्षण, परीक्षण, प्रयोग, स्पष्टीकरण, मतलब सारा उसका मतलब है कि आप प्रयोगशाला में एक व्यवस्था के तहत, विधियों के तहत आप विज्ञान का अध्ययन करते हैं। उसी तरह कारण हम विज्ञान को विज्ञान कहते हैं। भाई वैसी ही व्यवस्था यहाँ पर इस ध्वनियों को जो संकलन किया गया है, ये जो चौदह प्रकार की ध्वनियाँ हैं, यहाँ पर भी एक पद्धति के आधार पर, व्यवस्था के आधार पर महर्षि पाणिनि ने आपको समझाने का प्रयास किया है। तो पहले इन चौदह ध्वनियों को हम पढ़ लेते हैं। कह रहे हैं कि अयुण, रील रिक, एओंग, अयौच, हैवरट, लड़, यम गणनम, झबय, गढ़धस, जब गढ़दस, खप चटत चटतो, कपय, ससर, हल। यही हमारी चौदह ध्वनियाँ हैं जो संकलित की गई। अब प्रश्न उठता है कि आखिर हम तो संस्कृत वर्णमाला पहली बार पढ़ रहे हैं भाई, इसको हम पढ़ ही नहीं सकते हैं, तो कैसे ये हमें याद होगा? तो मित्रों, यही सबसे बड़ी बात है कि अब हमें सबसे बड़ी बात यह है कि इसे प्रतियोगिता के आधार पर कैसे पढ़ना चाहिए। तो निश्चित रूप से इसके वैज्ञानिकता पर अभी जब हमने प्रश्न चिन्ह उठाया कि आखिर यह भी विज्ञान की तरह भाषा है, तो यहाँ पर एक बड़ी महत्वपूर्ण बात आपके सामने आ जाती है कि ठीक है, आखिर कैसे महर्षि पाणिनि ने कहा कि यह विज्ञान वैज्ञानिक भाषा के आधार पर इसका हम व्यवस्था क्रम बनाए हुए हैं, आप इसको जानें, इसको जानने का आप प्रयास करें। और इस तरह से यदि आप जानते हैं तो ये जो भाषा आपके बारे में विविध तरह की समस्याएँ उत्पन्न हो रही है कि ये क्लिष्ट है, इसको हम पढ़ नहीं सकते हैं, बहुत आसानी से आप पढ़ सकते हैं। तो देखिए, कह रहे हैं कि इसमें एक हमने व्यवस्था स्थापित किया है और इस व्यवस्था को यदि आप जान लेते हैं तो यह भाषा आपके लिए बड़ी सरल हो सकती है। तो जो चौदह प्रकार की ध्वनियाँ हैं जिसका हमने संकलन किया है, उसमें हमने जो व्यवस्था बताई है इसको आप बड़े आसानी से समझ सकते हैं। तो कह रहे हैं कि देखिए ये व्यवस्था है, सबसे ऊपर इसमें हमने स्वर की बात की है। इन चौदह सूत्रों में सबसे ऊपर हमने स्वरों की बात की है और स्वरों के लिए हमने किया क्या है भैया, यहाँ पर हमने चार सूत्रों का निर्माण किया है। ये चार सूत्र वर्णित जो हैं ऊपर के हैं, जिसको हम कहते हैं अयुण, रील रिक, एओंग, अयोच। आपने देखा, मतलब इन चार सूत्रों में जो स्वर की बात की जा रही है, इस स्वर को हम संस्कृत भाषा में अच भी कहते हैं। इनकी संख्या जो है आप आगे पढ़ेंगे, जिसकी संख्या नौ बताई जाती है। इन्होंने बड़े मार्मिक ढंग से बता दिया कि संपूर्ण माहेश्वर सूत्र में सबसे ऊपर हमने स्वर की बात की है, स्वरों का विधान किया है। यह बात बड़े आसानी से आप जान सकते हैं, इसमें रटने की कोई बात नहीं है। कह रहे हैं कि जब हम इसके व्यवस्था के दूसरे क्रम पर आते हैं तो कह रहे हैं कि हमने स्वर के नीचे अर्धस्वर का विधान किया है।
यहाँ पर अर्धस्वर के बाद हमने क्या किया है, स्वर के बाद हमने अर्धस्वर की बात की है। आप देखिए, करें कि इसके लिए हमने दो सूत्रों की बात की है। यहाँ पर हमने सूत्र संख्या पाँच और सूत्र संख्या छह की बात की है, जिसमें हमने अर्धस्वर की बात की है। कह रहे हैं कि यहाँ पर आप कह सकते हैं है वरट, और यहाँ पर सूत्र संख्या छह में लड़ की बात की गई है। कह रहे हैं कि देखिए, हा या वा रा ला, ये चार जिसको हम लोग अर्धस्वर कहते हैं, इसका विधान हमने दो सूत्रों में किया है और स्वर के नीचे व्यवस्था बनाई है। अब कह रहे हैं कि इसके बाद मैंने क्या किया है, कह रहे हैं कि अर्धस्वर के बाद हमने वर्गों के पंचम वर्ण का ज्ञान कराया है। इस चौदह प्रकार की ध्वनियों में हमने स्वर का अध्ययन सबसे ऊपर, उसके नीचे अर्धस्वर की बात की है। फिर उसके नीचे हमने जो है वर्णों के पंचमाक्षर वर्णों का ज्ञान कराया है और इसके लिए आपने देखा कि हमने सूत्र संख्या सात का विधान किया है, जिसको हम लोग कहते हैं यम गणनम। आप देखिए, सारे वर्ण जो है आप किसी पर विचार करें तो कोई ऐसा वर्ण नहीं है जो अपने वर्ग का पांचवा वर्ण न हो। संख्या पाँच है और इनको मैंने एक व्यवस्थित सूत्र सूत्र संख्या सात में व्यवस्थित कर दिया है और इसको आप चाहे रट लीजिए चाहे जान लीजिए कि सूत्र संख्या सात में सारे पंचमाक्षर वर्णों को एक स्थान पर रखा गया है। इनकी संख्या का भी ज्ञान आप कर सकते हैं कि इनकी संख्या भी पाँच बता दी गई। कह रहे हैं कि इसके नीचे मैंने क्या किया है, तो कह रहे हैं कि वर्णों के पंचम वर्णों के बाद हमने वर्गों के चतुर्थ वर्ण का ज्ञान कराया है और इसके लिए इन्होंने कहा कि हमने दो सूत्र का विधान किया है। कह रहे हैं कि सूत्र संख्या आठ है और सूत्र संख्या नौ है। इन दो सूत्रों में आप देखें, जिसको एक आप कहते हैं झबय और कहते हैं घा, ढ, धा, सा। आप संत पढ़ते हैं तो कहते हैं झस प्रत्याहार। यही झस प्रत्याहार है जिसको आप झस कहते हैं। इसी में चौथे वर्णों की बात की गई है। इनकी संख्या की भी ज्ञान आप करना चाहें तो आप बड़े आसानी से कर सकते हैं कि कितने वर्ण हैं, पाँच वर्णों की बात की गई है। तो कितनी व्यवस्था है, कैसी मतलब व्यवस्था इन्होंने यहाँ पर किया है, कितनी आसानी से समझाने का प्रयास किया है कि पंचम वर्णों के बाद चतुर्थ वर्णों की बात की गई है। इनकी संख्या पाँच, कौन कौन से वर्ण हैं, तो देखिए यही आपको जानना है, ऐसे आपको पढ़ना है और इस ढंग से आप पढ़ेंगे तो मुझे नहीं लगता कि प्रश्न चाहे जैसा बने आप उत्तर आपके पास होगा।
अगले क्रम पर हम चर्चा करते हैं, वर्गों के तृतीय वर्ण की बात करते हैं। आप देखिए, चतुर्थ वर्ग के बाद हमने वर्गों के तृतीय वर्ण की बात की है। इसमें हमने क्या किया है, कह रहे हैं कि हमने सूत्र संख्या 10 का निर्माण किया है और इस सूत्र संख्या 10 में पूरी वर्णमाला में प्रयुक्त होने वाले जितने तृतीय वर्ण हैं उनको एक साथ रखने का मैंने प्रयास किया है। और आपने देखा कि यह बात सत्य है कि नहीं है, और इसको देखना चाहिए। जा है, बा है, गा है, डा है, दा है, शा है। आप संधि पढ़ेंगे तो जस प्रत्याहार की बात करेंगे, आपके काम आएगा। और इसी जस प्रत्याहार में सारे तृतीय वर्णों की बात की गई है। आप देख सकते हैं, जा अपने वर्ग का तृतीय वर्ण है, बा अपने वर्ग का तृतीय वर्ण है, गा अपने वर्ग का तृतीय वर्ण है, डा अपने वर्ग का तृतीय वर्ण है, दा अपने वर्ग का तृतीय वर्ण है। और इनका संख्या भी यदि आपको जानना हो तो यह भी आप बहुत आसानी से जान सकते हैं कि इनकी संख्या भी पांच है। तो यही चीज है कि इस माहेश्वर सूत्र में हम क्या पढ़ें, कितना पढ़ें, कैसे पढ़ें, ये सारी बातें यहीं पर लागू होती हैं कि भाई चतुर्थ वर्ण के बाद तृतीय वर्णों की बात की गई है। फिर क्या किया गया है, कह रहे हैं कि हमने वर्गों के द्वितीय और प्रथम वर्णों की बात की है। पहले द्वितीय वर्णों का ज्ञान कराया है और इसके बाद प्रथम वर्णों का ज्ञान कराया है। इसके लिए हमने दो सूत्रों की बात की है, ग्यारह और बारह में हमने क्या किया है, द्वितीय वर्ण का ज्ञान कराया है और प्रथम वर्ण का ज्ञान कराया है। और इनकी भी संख्या आप देखिए, कह रहे हैं कि खा है, फा है, छा है, ठा है, था है, इसके बाद चा है, टा है, ता है, वा है, फिर कपय है। आप देख लिए इसको, ये सूत्र संख्या ग्यारह है, ये सूत्र संख्या बारह है। यहां से यहां तक के में जो है द्वितीय वर्ण है जिनकी संख्या पांच बताई गई है। यहां से यहां तक की संख्या जो है आप वर्गों के प्रथम वर्ण है जिनकी संख्या पांच बताई गई है। तो यहाँ पर कितने मार्मिक ढंग से हम जान सकते हैं कि देखिए इनकी भी संख्या पांच है और इनकी भी संख्या पांच है। तो इस तरह से आप देखें कि ऊपर से कैसे विधान किया गया है। सबसे ऊपर स्वर है, फिर अर्ध स्वर है, वर्गों के पंचम वर्ण है, वर्गों के चतुर्थ वर्ण है, फिर तृतीय वर्ण है, द्वितीय वर्ण है, फिर प्रथम वर्ण। और जब सबसे नीचे हम आते हैं तो कहते हैं नीचे हमने सबसे पहले क्या किया है, जैसे सबसे ऊपर स्वर की बात की, तो पूरी इस वर्णमाला के सबसे निचले क्रम की व्यवस्था की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर कह रहे हैं कि हमने ऊष्म वर्णों की बात की है। यहाँ पर हमने क्या किया है, यहाँ पर हमने दो सूत्रों का निर्माण किया है। सूत्र संख्या तेरह है और सूत्र संख्या चौदह है, जिसमें आप कहते हैं शा, शा, शा और रा और हल। अब यही प्रश्न है, देखिए इस ऊष्म वर्णों में किन किन वर्णों की बात की जाती है, कितने वर्ण हैं, इनकी आप संख्या बता सकते हैं, इनकी संख्या चार है। आप इन वर्ण बता सकते हैं कौन कौन से वर्ण यहाँ पर आते हैं इसके अंतर्गत, तो ये आप वर्ण है, चाहे आप हा है, शा है, शा है और सा, मतलब तालव्य सकार है, मूर्धन्य सकार है, दंत सकार है। बड़ा अच्छा सा प्रश्न बनता है कि तीनों शकारों की बात जो है इसी ऊष्म वर्णों में ही किया गया है। तो ये एक व्यवस्था है जिस व्यवस्था के तहत आप इसका अध्ययन करते हैं। तो ये हमारी वर्णमाला है। इसी वर्णमाला में आप आगे दो प्रकार की ध्वनियों की बात करेंगे, क्योंकि जब ध्वनियाँ हैं, ध्वनियाँ दो तरह की हैं, एक स्वतंत्र ध्वनियाँ हैं, एक मिश्रित ध्वनियाँ हैं। स्वतंत्र ध्वनियों को हम स्वर के नाम से जानते हैं, मिश्रित ध्वनियों को हम व्यंजन के नाम से जानते हैं। तो इस तरह से मुझे लगता है कि यदि हम संस्कृत भाषा को सही ढंग से पढ़ें, ईमानदारी से पढ़ें, तो निश्चित रूप से मुझे विश्वास है कि कोई भी प्रतियोगी यहाँ 30 में से 29 अंक नहीं प्राप्त कर सकता है, वह 30 में 30 प्राप्त कर सकता है। लेकिन वह इस बात को जाने कि इस भाषा को हमें पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। इसके लिए आपको ज़रूरी होता है कि भाई आप अच्छे शिक्षक से आप संपर्क में रहें, अच्छे संस्थानों से आप जुड़ें, तो इस तरह से आप अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं। तो आज की क्लास में बस इतना ही। आपको इसी के साथ साथ ढेर सारी शुभकामनाएं, बहुत बहुत साधुवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।